जय हिंद दोस्तों, हरियाणा का रोहतक का आर्मी जवान मोहित कलकल गुजरात में शहीद हो गए हैं। जवान का ड्यूटी के दौरान दिमाग में नस फट गया था, उन्हें अस्पताल में ले जाया गया, लेकिन इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई और वह जवान शहीद हो गए हैं। गुरुवार को जवान का पार्थिव शरीर रोहतक पहुंचाया गया, जहां पर पैतृक गांव गद्दी खेड़ा में राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार कर दिया गया। शहीद जवान मोहित कलकल 10 वर्ष पहले ही सेना में भर्ती हुए थे और वह लगातार देश के अनेकों जगह सेवा देते आ रहे थे। लेकिन अफसोस की बात यह है कि यह जवान गुजरात में वडोदरा में ड्यूटी के दौरान शहीद हो गए हैं। गांव गद्दी खेड़ी निवासी राजेश कलकल ने बताया कि उनका चचेरा भाई मोहित कलकल 28 वर्षीय आर्मी की 25 यूनिट वर्कशॉप में 18 साल की उम्र में सिपाही के पद पर भर्ती हुए थे। इसके बाद पदोन्नत होकर हवलदार बने थे। अब वह मेजर बनने के लिए 11 महीने की ट्रेनिंग के लिए गुजरात के बड़ौदा गए थे। 6 महीने की ट्रेनिंग पूरी हो गई थी, 5 महीने की ट्रेनिंग बची थी। राजेश ने बताया कि मोहित के ट्रेनिंग के दौरान दिमाग के नस फट गई थी, जिसके बाद मोहित को संभाला और वहां अस्पताल में उपचार के लिए भर्ती कराया गया था, जहां पर डॉक्टरों ने मोहित को इलाज शुरू किया था। लेकिन करीब 2 दिन अस्पताल में भर्ती रहने के बाद मोहित ने दम तोड़ दिया और वह जवान शहीद हो गए हैं। उन्होंने कहा कि मोहित कलकल की शादी करीब 4 साल पहले हुई थी। शादी के करीब 1 साल बाद उनके घर में बेटी पैदा हुआ था। अब मोहित की बेटी जिन्नत करीब लगभग 3 वर्ष की हो चुकी है। मासूम बेटी के सिर से। जय हिंद दोस्तों, हरियाणा का रोहतक का आर्मी जवान मोहित कलकल गुजरात में शहीद हो गए हैं। जवान का ड्यूटी के दौरान दिमाग में नस फट गया था, उन्हें अस्पताल में ले जाया गया, लेकिन इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई और वह जवान शहीद हो गए हैं। अब ट्रेनिंग होने के बाद घर आने वाला था, लेकिन इससे पहले वह जवान शहीद हो गए हैं। आज शहीद जवान के तिरंगे में लिपटकर सेना के विशेष वाहन से पार्थिव शरीर इनके पैतृक गांव गद्दी खेड़ा में लाया गया, जहां पर अंतिम यात्रा में हजारों की जनसैलाब हाथों में तिरंगा लेकर भारत माता की जय और वंदे मातरम जब तक सूरज चांद रहेगा, शहीद मोहित कलकल तेरा नाम रहेगा नारा से गूंज उठे पूरे पैतृक इलाका। शहीद जवान के अंतिम यात्रा में लोग पार्थिव शरीर पर पुष्पमाला बरसा रहे थे और सभी नम आंखों से विनम्र भावपूर्ण श्रद्धांजलि दे रहे थे। शहीद जवान के अंतिम यात्रा में लगभग बताया जाता है कि 2000 जनसैलाब उमड़े थे। शहीद जवान के पूरे राजकीय सम्मान के साथ इनके पैतृक गांव में अंतिम संस्कार कर दिया गया। सच में दोस्तों, जब कोई फौजी देश के लिए सरहद पर शहीद होते हैं तो दिल नहीं आत्मा भी तड़प तड़प कर होती है। अगर शहीद जवान मोहित कलकल के लिए आप लोग को जरा सा भी रिस्पेक्ट हुआ तो कमेंट में। अब ट्रेनिंग होने के बाद घर आने वाला था, लेकिन इससे पहले वह जवान शहीद हो गए हैं। आज शहीद जवान के तिरंगे में लिपटकर सेना के विशेष वाहन से पार्थिव शरीर इनके पैतृक गांव गद्दी खेड़ा में लाया गया, जहां पर अंतिम यात्रा में हजारों की जनसैलाब हाथों में।